आज जो मैं आपको मूवी एक्स्पेंट करने वाला हूँ इसका नामें फ्रीडा और फ्रीडा कोहलो एक मैक्सिकन आर्टिस्ट के लाइफ पर ये मूवी बेस्ट है ये मूवी उसके कॉंट्रवर्शल लाइफ पर बायाग्राफी है वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करना जाता हूँ अगर आपको वीडियो चलागता है प्लीज इस वीडियो को लाइक और कमेंट ज़रू कर दिजेगा अब बिना किजिदेरी के इस एक्स्प्लिनेशन को स्टार्ट करते हैं मुवी स्टार्ट होती है और हमारी में कैरेक्टर इसकाना में फ्रिडा इससे हम बेड उपर देख सकते हैं बेड उपर ही वो अपने इग्जिबिशन को देखने के लिए जा रही थी उसका रिजन क्या है इसके बाद मुवी फ्लैश्बैक में जब फ्रिडा यंग थी तब से स्टार्ट होती है फ्रिडा अपने फ्रेंड्स को लेकर डियागो की पेंटिंग देखने के लिए जा रही थी डियागो उनकी यूनियोसिटी में निूड पेंटिंग बना रहा था तो यही को देखने के लिए आये डियाओगो हमारा और एक main character है painting बनाते बनाते डियाओगो की wife भी वहाई वो बहुत ही गुस्सा हो गई थी क्योंकि उसे लगा कि डियाओगो का इस model के साथ भी चक्कर है और actual में situation ऐसे ही थी wife की जाने के बाद उस model के साथ हो intimate होने लगता है फ्रिडा और उसके friend से देख रहे थे तो उसे आवाज लगा कर disturb करते यह उन पर चिलाया और यह सब भाग गया इसके ओध फ्रिडा अपने boyfriend के साथ खुद के गर में intimate हो रही थी उसके sister Tina की शादी है तो आस-पास सारी तयारिया चल रही थी तब ही वो अपने boyfriend के साथ थी निकसिन में वो उसके father के साथ दिखती है उसके father एक बहुत ही अच्छे से photographer थे उन्हें हमेशा से एक बेटा चाहिए था तो फ्रिडा को एक बेटे की तरह ही वो treat करते थे वो एक family picture ले रहे थे उसमें भी फ्रिडा एक लड़के की तरह ही dress up हुई थे एक दिन जब फ्रिडा अपने boyfriend के साथ स्कूल जा रही थे अचानक से गाड़ी में उसका accident हो गया इस accident में उसे बहुत चोट आई थे उसवर बहुत सारे operations हुए डॉक्टर उसकी family से कहते हैं फ्रिडा अब चल नहीं पाएगी वो जब थोड़ी दिन बाद recover हुई तो उसे घर लाया जाता है उसकी पूरी body पर plaster था उसके father ने ठान लिया था फ्रिडा को फिर से वो अच्छा करकर ही रहेंगे इसके लिए उन्होंने बहुत सारे operations की है इसमें उनके सब पैसे चले गए थे फ्रिडा हमेशा बेड़ पर ही होती है तो बागी कुछ कर नहीं पाती है तो drawing करना वो start कर देती है एक दिन उसका boyfriend मिलने के लिए आया वो उसे देखकर बहुत ही खुश थी इन्होंने कुछ बात देखी फिर वोा फ्रेंड ने कहा कि उसे अलग country में जाना पड़ेगा फ्रिडा भी हसी कुश उसे जाने देती है उसे बहुत बुरा लगा था वोा फ्रेंड की जाने के बाद वो बहुत रूई फ्रिडा के फादर उसके पास आते थे उन्हें बहुत बुरा लगता था एक दिन फ्रिडा उसे कहती है कि आप हमेशा मुस्से क्वेशन पूछते थे तुम्हारे लाइफ में प्लान क्या है आज कल आप ऐसा कुछ भी नहीं पूछते फादर ने पूछा तो कहती है मुझे मेरे पेरों पर खड़ा होना है फिर से नॉर्मल बनना है आज फादर ने कैनवास और उसका स्टैंड फिडा के लिए बनवा दिया था यानि कि अपने बेड में अच्छी सी पेंटिंग कर सके फिडा प्रैक्टिस करती गई और टाइम खुजरता गया उसकी हैल स्लोली स्लोली इंप्रू हुई और एक दिन अपने पेरों पर वो खड़ी हो जाती है उसके फैमिली ये देखकर बहुत खुश थी है थोड़े दिनों में उसे केन से चलना आने लग गया वो फिर डारेक्ली डियागो के पास पोश्चती है तो वही पेंटर है जिस हमने उसकी वाइफ पर चीट करती हुए उसे देखा था वो उसे नीचे बुला कर बुश्चती है मेरी पेंटिंग देखो मुझे बताओ क्या मैं इसे अर्न कर सकती हो क्या मैं एक अच्छी पेंटर हूँ डियागो कहता है जो रियल पेंटर होता है वो पेंटिंग को छोड़ कर और कुछ कर नहीं पाता अगर तुम्हें एक्च्छल में पेंटिंग अच्छी लगती है तो तुम्हें आर्टिस बन जाओगे फ्रिडा कहती है मुझे इन सब बातों में इंटरेस नहीं है वो इन पेंटिंग को सेल करकर अपनी फैमिली को सपोर्ट करना चाहती है डियागो ने उसे उसकी पेंटिंग रखने के लिए कही बात में इसे उसने नोटिस किया तो उसे ये पेंटिंग बहुत अच्छी लगी वो फ्रीडा के घर पर आकर उसकी और भी पेंटिंग देखता है डियागो एक्च्छल में एक प्लेबॉइ टाइप कैरेक्टर है उसके कॉन टाइम में जो भी लड़की आती है तो उसके साथ वो इंटिमेट होता है फ्रीडा को डाउट आता है कि वो सिर्फ उसके साथ इंटिमेट होने के लिए तारिफ कर रहा है इसके बारे में उसे बुछती है तो गहता है कि ऐसा कुछ भी नहीं है ये पेंटिंग्स उसे सचमूच में अच्छी लगी है इसके बाद डियागो फ्रीडा को एक पार्टी में लेकर गया जहावर सब influential लोग और आर्टीस्त है यहावर फ्रीडा डियागो की एक्सवाइब से मिली डियागो कुछ और लडकियों के साथ था तो फ्रीडा और डियागो की एक्सवाइब इ theta करते है फ्रीडा wonder कर रहे थी कि Diago इतने सारी लड़कियों को attract कैसे करता है वो दिखने भी इतना खास नहीं है Diago की ex-wife कहती है कि वो हर लड़की में beauty ढूंदता है वोनी beautiful नजरों से देखता है इसी वज़े से हर लड़की उसकी पागल हो जाती है ये movie का जो हमारा time period है 1907 से लेकर 1954 तक का है तब इटली में जो भी revolution चल रही थी इसलिए कर Diago उसका party में का एक friend इनमें debate होती है ये दोनों फिर एक drinking game खेलने लग जाते है गेम चलते चलते Frida ने bottle उठाई और पूरी वो कटक गई इसके बाद music चलता है और वहाँ के host के साथ वो dance करती है अट दे इंड उफिट उसने उसे kiss भी कर लिया था कुछ दिनों में Frida और Diago ये अच्छे friends बन गई थे ये दिने एक साथ थे तो Diago को उसे अपने studio में बुलाता है Frida कहे थी कि मैं तुमारे साथ intimate नहीं होना चाहती मुझे हमारे relationship सिर्फ professional रखनी है उसे इसे जादा बढ़ाना नहीं है Diago ने भी उसे promise किया कहा कि हम दोनों सिर्फ friends रहेंगे ये बात बोलने के बाद ही एक दूसरे को kiss कर लेते है अंदर जाकर एक दूसरे के साथ intimate हो गया इनका ये affair बहुत दिनों तक चला एक दूसरे के साथ बहुत ही खुश थे एक दिन Diago ने Frida से शादी के लिए पूछ लिया Frida उस पर विल्यू नहीं करती कहती है तुमारे औरेडी दो शादिया हो चुकी है तुम मुझसे भी faithful नहीं रह सकते Diago को भी ये बात मान लेता है शादी होने के बाद भी वो continuously cheat करता रहेगा Diago ने उसे पूछा क्या तुमारे लिए ये बात इतनी जादा important है Frida कहे थी कि नहीं सिर्म उसे loyal रहना उसने उसे हा कह दिया इन दोनों की शाद ही हो जाती है Frida की मदर इस बात से नाराज थी उसे Diago उसके लिए अच्छा नहीं लगता जैसे का मैं पता है Frida का इलाज करने के लिए उसके फादर को बहुत सारे financial problems आये थे इनके loans वेगरा pay करने वे भी Diago उने help करता है marriage के party में Diago की friend ने toast किया वो गहती है कि शादी पागल लोगों के लिए होती है इनने पता ही नहीं एक दुसरी से कितना चगणने वाले है एक दुसरी की life है बरबात कर देंगे इन सब चीजों के बाद भी सब चीजे एइनॉर करकर एक couple अगर साथ रहे तो उसे ही सही marriage कहा जाता है वो Diago और Frida को courage दिखाने के लिए congratulations करती है Diago की ex-wife बहुत ही जादा drunk हो गई वो गुस्से मुझसे कहती है तुमने इस से शादी किये Frida की accident की वज़े से वो सही से चलन नहीं पाती है उसका body shape भी थोड़ा सा अलग हो चुका है Diago की ex-wife बहुत जादा गुसा गर कर वहाँ से चली गई ये सब चीज डियागो सिर्फ देख रहा था तो इस पर Frida को बहुत जादा गुसा आ गया उससे मनाने के लिए आता है Frida कहती है मेरी मदर कहती है तुम एक हाती की तरह हो पर इलिवन भी अपनी wife को protect करते है तुम दो वह भी नहीं करते है Frida beautiful और Diago इतना जादा fat है तो इस जोड़ी सही नहीं लगती Frida ने कहा कि लोग क्या कहेंगे Diago कहता है हम दोनों की जोड़ी पर सब लोग jealous होंगे इतना हम एक दूसरे से प्यार करेंगे सुबा होने पर Diago अपनी favorite dish का breakfast कर रहा था Frida पूछती है कि ये किसने बनाया Diago कहता है मेरी ex-wife मेरे बच्चों के साथ उपई रहती है वो मुझे देख कर गई थी Frida इस वर बहुत जादा घुसा हो गई उपर जाकर उसे कहती है कि तुम्हे क्या लगता है हमारा marriage टीक नहीं पाएगा मैं इसे successful करकर दिखाऊंगी कभी भी मेरे घर कुछ भी पना कर मत भेजना ex-wife कहती है कि अगर तुम्हें टीक ना है तुम्हें उसकी favorite dish आनी चाहिए इसके बाद ये दुनों friends हो गई ex-wife Frida को जो डियागो को डिशेश पसंद है ये वाना ना सिखाती है ex-wife ने कहा कि डियागो सिर्फ अपने आप से प्यार करता है कभी भी वो किसी का भी अच्छा आजबन हो नहीं सकता Frida कहती है कि मैं देख लूंगी एक दिन Frida Diyaगो की स्टूडियो में आई तो एक न्यूड मॉडल को ड्रॉ कर रहा था Frida को इस बात से ज़्यादा कुछ भी प्रॉल्म नहीं होती है इन दोनों को आज बहार जाने का प्लान था Diyaगो घर पर ज़रा लेट पहुचा वो कुछ बहाना बना रहा था पर Frida ने जब उसे स्मेल किया तो उसे पता चल गया कि Diyaगो उस मॉडल के साथ इंटिमेट हुआ था वो इस पर बहुत ज़्यादा गुस्सा होके पर उसे चेंज नहीं कर सकते वो इसे कहती है कि हमें पार्टी में जाना है जल्दी से नहा कराओ इस पार्टी में बहुत ज़्यादा ड्रंग हो गई थी एक आदमे Diyaगो के साथ लड़ने लग गया था तो Frida खुद उसे बहुत मारती है Diyaगो एक कम्यूनिस्ट पार्टी के लिए काम करता था पर जो अमिर लोग है उनके लिए वो पेंटिंग बनाता है आज Diyaगो को ओफर मिला है अमिरिका में उसका पेंटिंग का एक्जिविशन होगा वहाँ पर उसे बहुत सारा काम मिल सकता है इसी वज़े से उसने अपनी पार्टी क्विट करती यह सब बात वो Frida को बताता है Frida को बुरा लगा Diyaगो अब उसे दूर जाएगा पर Diyaगो कहता है तुम्हें भी मेरे साथ आना है यह बात सुनकर Frida बहुत ही खुश थी Diyaगो को अमेरिका में बहुत सारा फेंग मिला Frida कहती है कि जिस आदमे का एंबिशन होता है उसे अमेरिका में रिस्पेक्ट दिया जाता है Diyaगो यहाँ पर बहुत ही खुश था वह मस्था और बहुत सारी लड़कियों के साथ इंटिमेट होता था Frida एक बाइसेक्शुल थी लड़कियों के साथ भी इंटिमेट होती थी अब Diyaगो उस पर चीट करता ही है तो वह भी लड़कियों के साथ सोती है वह एक लड़की के साथ इंटिमेट हुई जो अल्रेटी डियागों के साथ इंटिमेट हुई थी यह दोनों बात करते है तो लड़की Frida से पुश्चती है तुम Diyaगो का इस तरह से behavior किस तरह से accept करती हो Frida कहती है कि वह जो है वो है जब मैंने शादी की थी तो मैंचे सब कुछ पता था अब मैं उसे change नहीं कर सकती Diyaगो के साथ Frida भी painting करती रहती थी एक दिन जब यह दोनों एक साथ है Frida न Diyaगो से कहा कि वो pregnant है Diyaगो worried था Frida का bone structure पूरी तरीके से बिगड़ा हुआ है उसे पूरी body में पेन होता है ऐसे में अगर वो pregnant है तो उसकी और बच्चे की दोनों की life को खत्रा है Diyaगो बच्चे के लिए मना कर रहा था Frida बहुत excited थी उसे बच्चा चाहिए था Delivery successful हो की इसके chances बहुत ही कम थे और Frida के खुशे के लिए Diyaगो इस बात के लिए मान जाता है कुछ मंद स्पीत कहे और अचानक एक रात Frida को बहुत सारा bleeding होने लग गया उसा hospital में admit किया तो उसका miscarriage हो गया था वो होश में आने के बात जब उसे news मिली तो बहुत जादा disturbed थी उसके dead baby को दीखना चाहती थी इनी सब emotions को लेकर उसने एक heartbreaking painting बनाई Diyaगो एक देखकर बहुत रोता है वो Frida का बहुत अच्छे से खैल रखता है एक दिन Frida को लेटर मिला उसकी मदर की हालत बहुत जादा खराब थी वो अपनी मदर को दीखने के लिए आए तो अपने बेड में थी उसकी date अब कभी भी हो सकती थी यहाँ बहुत सालों बात वो अपनी sister से मिलती है sister का अब divorce हो चुका था उसका husband उसे बहुत मारा करता था फ्रिडा को बहुत बुरा लगा उसे लगा कि अपनी sister को support करने के लिए उसे यही होना चाहिए था फ्रिडा के फादर भी बहुत जात दुखी थे फ्रिडा उन्हें सहारा देती है फादर कहते हैं मैं तुम्हारी मदर के साथ हमेशा जगड़ा करता था अब जब वो बिमार है तो उसकी garden का में खैल रख रहा हूँ वो अपनी wife से बहुत ही प्यार करते है इसके बाद ही फ्रिडा की मदर की डेथ होके अमेरिका में डियागो को एक बड़ा सा काम मिला था वाल पर painting करने का एक काम था तो उस पर वो वर्क अपना स्टार्ट करता है डियागो के एक वर्कर ने इस वाल पर linen का picture बना दिया था यह जिस बहुत ही ज़्यादा controversial होगी जिसके वाल थी उसने डियागो को बुलाया वो कहता है कि तुम्हें वो picture निकालना पड़ेगा डियागो ने कहा कि मेरे principal की खिलाफ है ओनर कहता है तो फिर तुम्हें यहाँ से जाना पड़ेगा डियागो अब भी इस बात पर सोच सकता है जब फिडा मैक्सिकोस है फिर से USA तो इस बात को लेकर बात करते है डियागो अपने आपको doubt कर रहा था उसे यही रहना है यहाँ की lifestyle पसन है तो वंडर करता है उसे अपने painting को मिटा देना चाहिए फिडा कहती है तुम जो भी करोगे और सही करोगे अब तक तुमने जो किया इससे controversies खड़ी होके लोग हमेशा तुम्हारा नाम याद रखेंगे डियागो ने decide किया कि अपनी bending नहीं मिटाएगा ओनर ने फिर जबरदस्ती वाल तोड़ दिये यह सब चीज़े डियागो को illegal लगी वो अमेरिका में ही रहकर इन सब चीज़ों को fight करने वाला था फिर्डा इन सब बातों से तंग आ गई थी उसे face से अपनी country में वापस जाना है इस बात को लेकर इन में fight हुई और इस face से मैक्सिको में आ गए फिर्डा के गर उसे मिलने के लिए उसकी sister आई वो अपने husband के साथ नहीं है तो बहुत यह अकेला महसूस करती है कभी-कभी उसे लगता है कि उसके husband के पास वापस चली जाए फिर्डा कहती है अगर तुमें कुछ काम होगा तो यह सब चीज़े याद नहीं आएगी तुम ज़रा बीजी रहोगी sister को भी यह बात सही लगी डियाओ को आजकल कुछ भी paint कर नहीं रहा था उसका पूरा studio तेसनेस पड़ा हुआ था फिर्डा फिर अपनी sister को इस studio को ठीक करने का काम देती है एक रात जब वो इस studio में आई तो डियाओ को फिर्डा के sister के साथ ही intimate हो रहा था इस वर वो बहुत गुस्सा हुई और वो डियाओ को के साथ कोई भी relationship नहीं रखना चाहती है रात में डियाओ को उससे समझाने के लिए आता है कहता है उस सब बातों को कोई भी meaning नहीं था मैं प्यार तो तुम से ही करता हूँ फिर्डा कहती कि वो मेरी sister थी मैंने तुम्हें सिर्फ loyal रहने के लिए कहा था उसने कहा मेरे life में दो accident हुए है कार accident और तुम से शादी करना अब फिर्डा घर छोड़कर एक दूसरी जगा पर रहे रही थी उसने अपना पुरा holy eye change कर डाला वो ड्रंग हो जाती थी फ्रेंड्स को बुला कर घर में दीन रात पार्टी कर दी थी एक दिन डियागो की ex-wife उसे मिलने के लिए आई उसकी ऐसा भाला देकर गए थी है तुम्हें कुछ जॉब ले लेना चाहिए यानि तुम अपने bills पे कर सको अपने life को ज़रा control में ले सको फ्रिडा ने भी यही किया अपने कुछ पेंटिंग सेल करती और professionally paint करने लगे एक दिन डियागो फ्रिडा से help मांगने के लिए आया डियागो का एक friend है जिसका नामें Trotsky इटली में जो भी चल रहा है इसके खिलाब वो revolution करता है Trotsky को अपनी जान का खत्रा है डियागो चाहता था कि Frida Trotsky को उसके घर में रखे जहाँ वो safe रहेगा Frida डियागो उपर गुसा थी पर उसने उसे बहुत request की तो मान जाती है Trotsky Frida के घर पर आया उसके protection के लिए बहुत सारे लोग Frida के घर को protect करते थे एक रात ये सब मिलकर dinner करते है dinner के बाद टियागो Frida के साथ उसके रूम में जाना चाता था Frida ने इसके लिए उसे मना कर दिया उसने अब तक उसे माफ नहीं किया Trotsky ने Frida की जब मेंडिंग्स देखी Trotsky ज़रा old है पर फिर भी ये pyramid चड़ना चाता था Frida भी decide करती है जो सही से चलनी पाती है पर फिर भी ये pyramid चड़ेगी Trotsky Frida से कहता है मेरे दोनों बेटों को मार दिया गया मैं जो ये जंग लड़ रहा हूँ मुझे पता है कि मैं इसमें हारने वाला हूँ पर फिर भी लड़ने के अलावा और क्या किया जाए मुझे पता नहीं उसने Frida को समझाया तुमारी जो paintings है इसमें यही पैन निकल कराता है तुमें लगता है तुमारी painting लोग को अच्छी नहीं लगेगी पर जो pain तुमारी painting में है यही pain बहुत सारे लोगों ने महसूस किया है इसके बाद जब यह दोनों घर पर आया तो एक दुसरे के साथ intimate हो जाते है इन दोनों के relationship आगे बढ़ रही थी पर रॉसकी के wife को यह सब बात पता चल गई वो अपनी wife को जादा hurt करना नहीं चाता था तो वहाँ से वो चला गया डियागो फ्रीडा से बुच्छता है ऐसा हुआ क्या फ्रीडा कहती है उसने अपनी wife के लिए अपनी खुद की खुशी sacrifice कर दी डियागो को सब कुछ पता चला तो फ्रीडा पर बहुत जादा गुस्सा था फ्रीडा कहती है जैसा तुम्हें अब लग रहा है वैसा मुझे हमेशा लगता था इसके बाद फ्रीडा को offer मिला और France में उसकी printing का exhibition होने वाला था तो वो भी वहाँ चली जाती है वहाँ जाकर बहुत मज़े करती है अब फ्रीडा को डियागो से मिले हुए दस साल हो चुके है दस सालों में उसने रियलाइस किया कि वो सिर्फ डियागो से ही प्यार करती है यह चीज उसने लेटर में भी लिकी है थोड़े समय बात जब दोनों मिले तो डियागो से कहता है मुझे डिवास चाहिए हम दोनों के लिए यही करना सही होगा फ्रीडा कहती है कि मैं तुमसे प्यार करती हूँ पर डियागो मानता नहीं डियागो एक कम्यूनिस्ट था तो कवर्मेंट के खिलाव जाकर उसने कुछ गलाज चीज़े की थी वो इस गंडरी से भाग चुका था तो फ्रीडा से क्वेस्टन किये जाते है फ्रीडा कहती है कि वो मेरा अब हस्बन नहीं रहा फ्रीडा जादा ट्रबल में ना आये यही रिजन था कि डियागों से डिवास लेना चाता था डिवास हो जाने के बावजूद भी फ्रीडा को जेल में डाल दिया जाता है डियागों को यह बात जब पता चली तो उसने गवर्मेंट पर बहुत जादा प्रेशा डाला फ्रीडा को फ्री करना ही पड़ता है फ्रीडा को जेल में रेने के लिए उसकी सिस्टर आई हुई थी उसे सौरी कहती है फ्रीडा कहती है सब कुछ गल्ती मेरी ही थी जो तुम्हें उसके बास भेजना ही नहीं चाहिए था अपनी सिस्टर के साथ उसकी रिलेशनशिप अफ सही हो चुकी है जैसे ही फ्रीडा की थोड़ी सी एज बड़ी तो अपनी बॉड़ी में उसे बहुत जादा पेइन होता था उसकी हालत बहुत खराब थी जैल में रहने की वज़े से उसकी पेर की उंगलिया खराब हो गई थी डॉक्टर उसको वो काटनी बड़ी फ्रीडा की हलत के बारे में डियागो को पता चला तो उसके पास पहुच गया वो गहता है यह फ्लीज फिर से मुझसे शादी कर लो मुझे तुमारे साथ रहना है फ्रीडा कहती कि मुझे तुमारे रहम की जरूरत नहीं है मैं ड्रिंक करती हूँ, स्वेर करती हूँ तुम मेरे साथ खुछ रहनी सकते डियागो ने कहा कि तुमारे भी ना, मैं बरबात हो चुका हूँ मुझे तुम्हारी सबसे ज़ादा जरूरत है फ्रीडा अब उसे एक्सेप्ट कर लेती है फ्रीडा की हालत खराव होती गई वो अज सिर्व अपने बेड में रहती थी उसका हमेशा से सपना था खुद की कंट्री में उसका एक्जिबिशन हो अब इस सबना उसका फाइनली कंप्लेट होने वाला है यह एक्जिबिशन देखने के लिए वो जाना चाहती थी पर डॉक्टर ने उसे मना किया था वो अपने बेड से ओड़ी भी नहीं सकती उसने फिर कुछ लोग की हेल्प ली और पुरे बेड के साथ एक्जिबिशन में पहुच आती है मुवी के फस में हमने जो सीन दिखा था यह वही सीन था एक रात फ्रिडा और डिया को एक दूसरे के साथ थे डिया को कहता है हमें एक साथ 25 साल हो चुके है उनकी वेडिंग अनिवरसरी टू विक्स में थी उससे पहले ही फ्रिडा ने उसे गिव्ट दे दिया उसे नहीं लगता था कि वो अब दो विक्स भी जिन्दा रहे की उसने कहा कि मुझे जमीन में मत गाड़ना मुझे जला देना वो फेस से एक जगा पर नहीं लेटना चाते इसलिए जलना चाती है इस सीचोईशन की भी उसने पेंटिंग बनाई थी इसके तुरंद बाद उसकी डेथ हो गई उसकी लाइफ में बहुत सारी हार्ड शेप थी पर हमेशा अपना जो भी पेंट था वो अपने काम में अपनी पेंटिंग में वो डालती रही और इसी वज़े से उसकी पेंटिंग बहुत ज़्यादा फेमस हुए इसी तरीके से मुवी एंड होती है अगर आपको वीडियो चलागा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करतीजेगा हम फिर से मिलेंगे और एक नहीं मुवी के साथ तो ते लिए थैंक्यू और आप अपने आपका खैल रखिया